नमस्ते बच्चों, Ammu&You channel पे आप सबका प्यार भरा स्वागत। हर बार की तरह अम्मू आज एक बड़ी ही सुंदर कहानी लेकर आई है आपके लिए। ये ना जानवरों की कहानी है और जाहिर है कि कहानी जंगल की होगी। इस कहानी का नाम है Chhutkara. बड़े समय पहले की बात है, एक बड़ा घना जंगल था और उस जंगल के बीचों बीच एक तालाब था। बड़े सारे जीव उस जंगल में रहते, पशु पक्षी सब उस तालाब में अपनी प्यास बुझाने आते और जंगल का नजारा बेहद खूबसूरत था। जो भी देखता देखता ही रह जाता। दिन भर सारे जीव वहां पर अटखेलियां करते रहते और नाना प्रकार के पेड़, पेड़ों पर रंग बिरंगे फूल, पीले, गुलाबी, जामुनी रंग के, और कितने सारे फलदार पेड़ सब फलों से लदे रहते और उन पेड़ों पर कितनी सारी चिड़ियां चहचहाती रहती और खूबसूरत तितलियां मंडराती रहती। इतने मीठे फलों से लदे पेड़ों पर तो जानवर बिल्कुल इतनी कूदा फादी करते, शाखाओं पर बंदर झूलते, उछलते, कूदते, शोर मचाते, पक्षी आके उन फलों को खाते और जानवर भी खाते, गिलहरी खाती और तरह तरह के जानवर आपस में बहुत ही प्यार से मिलजुल कर रहते। इतने खुशी भरे वातावरण में लेके एक दिन एकाएक सब बदल गया। कैसे? अरे एक बड़ा सा मगरमच्छ दूसरी झील से वहां पर आ गया और आकर उसे लगा, अरे इस तालाब के आसपास तो ढेरों पशु पक्षी हैं, खाने में इनको बड़ा मजा आएगा, तो आज से मैं यहीं रहता हूँ। और वो आकर झील में रहता, दिन में निकलकर झील के पास आराम से धूप सेकता और चुपचाप सोने का नाटक करता। कोई भी जानवर आता पास में, दौड़ के दबोच लेता।
और उनको खा जाता। कई हिरन खा लिए, कई कछुए खा लिए और मेढक, केकड़े और मछलियां खाना तो बड़े ही आसान बात थी उसके लिए। सभी जानवरों का तो डर के मारे बुरा हाल था। इतना डरने लगे कि बाप रे, इस तरह से तो हर रोज ही हमारे सगे संबंधी खत्म होते जा रहे हैं, समस्या का हल निकालना पड़ेगा। सबने तय किया कि तालाब के सारे जीव एक बैठक बुलाएंगे और सभी जंगल के जीवों को बुलाने का जिम्मा मोटू कछुए को दिया गया। मोटू कछुआ दूर दूर तक टुकुर टुकुर घूम घूम कर घूम घूम कर सबको बुला लाया कि भाई जंगल में आज बड़ी जरूरी बैठक है, सब लोग आ जाओ, बहुत जरूरी बैठक है, मगरमच्छ के समस्या का निदान होने वाला है। सभी जानवरों ने सुना और अगली ही सुबह जैसे ही धूप निकली, मगरमच्छ तालाब से निकलकर धूप सेकने लगा और इधर तालाब के दूसरे किनारे सभी जीव बैठक में पहुंच गए। अब मगरमच्छ चुपचाप आ न जाए, इसका जिम्मा, देखने का जिम्मा हमारे कछुए को दिया गया। कहा, भाई जरा ध्यान रखना, एक नजर उस दुष्ट मगरमच्छ की तरफ रखना, कहीं से आकर इकट्ठे हम सबको पता नहीं कितने लोगों को खा जाएगा, देखते रहना। और जंगल के सारे जीव, मछलियां, कछुए, मेढक, हिरन, खरगोश, बंदर, जेब्रा और जल की मुर्गियां, जंगली बतखें, सब पहुंच गए बैठक में भाग लेने, क्योंकि सभी जानवर घोर चिंता में डूबे हुए थे और सबको इस मगरमच्छ से Chhutkara चाहिए था। बैठक शुरू हो गई। मगरमच्छ वहां पे आराम से धूप सेक रहा था और कछुआ दूसरे तरफ खड़ा होके इधर एक बार बैठक में भाग लेता, एक बार उधर देखता कि भाई ये कहीं मगरमच्छ हिला तो नहीं, इस तरफ आ तो नहीं रहा है। अब इधर और उधर देखते देखते तो कछुए की गर्दन दुखने लगी। उसने कहा, भाई जल्दी जल्दी कुछ करो, मेरी तो गर्दन में बहुत ही दर्द हो गया। तभी रिंकू केकड़े ने एक सलाह दी। उसने कहा, भाई शहर से मेरा मौसेरा भाई आया है बिट्टू, और बिट्टू डॉक्टरी की पढ़ाई करके आया है, हम सब चलो उसके पास चलते हैं। ये जो कछुआ है इसकी गर्दन का इलाज भी बिट्टू जरूर कर देगा, और पढ़ा लिखा है, समझदार है, हम लोगों जैसा निरा मूर्ख और अनपढ़ नहीं है। सुना है पढ़ने लिखने से बड़ी बुद्धि बढ़ती है। चलो उसके पास चलते हैं और जरा उससे इस समस्या का हम निदान पूछते हैं, जरूर वो हमारी मदद करेगा। हाँ भाई, हाँ भाई, हमने भी सुना है कि पढ़ने लिखने से बुद्धि होती है। किसने कहा? बंदर मामा ने कहा। अब ये हमारा जो कछुआ है इसकी तो गर्दन दुख गई, ये अभी इतनी दूर कैसे जाएगा? चलो मछली रानी इसको अपनी पीठ पे बैठा लो। बिट्टू को और कछुए को मछली रानी ने अपनी पीठ पे बैठा लिया और सब जानवर झुंड में चल पड़े शहर की तरफ, क्योंकि वो शहर तक नहीं जाना था, वो एक पास में वो जहां रहते थे जंगल के बाहर शहर की ओर ये हमारा बिट्टू केकड़ा रहता था। वहीं पर उसने अपनी क्लिनिक खोली थी, अपना दवाखाना खोला था। सब चल पड़े। अब इतने जानवर जब जाने लगे, आवाज हुई और बिट्टू केकड़े को भी आवाज सुनाई दी। वो बाहर निकला और बोला, अरे रिंकू तुम आ गए हो, कितने दिनों बाद देखा, बड़ा अच्छा लगा भाई, आओ आओ आओ। और ये सब कौन है? ये सब हमारे दोस्त हैं भैया, एक बड़ी मुसीबत में सलाह लेने आए हैं। हाँ हाँ बोलो भाई, क्या बात है, हम लोग सब एक दूसरे की मदद के लिए ही तो हैं। पहले तो ये कछुए भैया की गर्दन सही कर दो, दुख रही है। और फिर जब इन्होंने बिट्टू, डॉक्टर बिट्टू कछुए की गर्दन का इलाज करने लगा, तो रिंकू ने उसको पूरी समस्या बताई और समस्या बताकर बिट्टू ने कहा, समस्या तो बड़ी भारी है भाई, इतने बड़े मगरमच्छ से Chhutkara पाना कोई आसान काम तो है नहीं, दिमाग लगाना पड़ेगा। सोचकर उसने कहा, भाई सुनो, मुझे लगता है ये काम केकड़े ही कर सकते हैं, केकड़ों को ये जिम्मेदारी उठानी पड़ेगी। बोलो भाई केकड़े, तैयार हो? हाँ हाँ हम तैयार हैं, हम सब दोस्तों के लिए, जंगल के जीवों के लिए कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा, तो हम तैयार हैं। क्या करना है? कितने केकड़े होंगे भाई? तुम लोग सब लोग तालाब के आसपास कितने लोग होंगे? 400 से 500 केकड़े होंगे भाई बिट्टू। ठीक है, तो एक काम करो रिंकू, तुम रुक जाओ रात को, मैं ना एक केमिकल बना कर देता हूँ, बड़ा ही जहरीला केमिकल है। ये जहरीला केमिकल मैं तुम्हें एक डब्बे में दूंगा, इसको लेकर तुम जाना और सभी केकड़े अपनी टांगों पर इनके इस केमिकल का लेप लगा लेंगे और उसके बाद मगरमच्छ के ऊपर चढ़कर जिसको जहां मिले उसको काटना है, जिससे कि ये केमिकल मगरमच्छ के शरीर के हर हिस्से पर लग जाए। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। एक बात बताइए भैया आप सब लोग, बिट्टू ने पूछा, मेरे दिमाग में ये नहीं समझ में आ रहा है, आप सब इतने जीव यहाँ जंगल में रहते हैं, आपके पास कोई स्कूल नहीं है? यहाँ कोई स्कूल ही नहीं है? आप लोग खुद भी शिक्षा नहीं लेते और अपने बच्चों को भी शिक्षा लेने के लिए नहीं भेजते क्या? अरे शिक्षा लेने से ही तो हमारी बुद्धि का विकास होता है, हमारी समझ होती है। हमारे यहाँ तो कोई स्कूल नहीं है बिट्टू भैया, सोचना उसके बारे में जरा। और रिंकू जरा तुम रुक जाओ, आप बाकी सब जाओ और रिंकू वो केमिकल का डब्बा लेकर अगले दिन आएगा। अब रिंकू रुक गया और बाकी सब लोग चले गए। एक साथ सब अपने अपने घर पहुंच गए। रात भर सब सोए और सोच रहे थे कि ये रिंकू अगले दिन केमिकल का डब्बा लेकर कब आता है। सुबह हुई, रिंकू पहुंच गया और सभी केकड़ों को उसने वो छोटी सी डिब्बी दिखाई। अब वो डिब्बी ही नहीं खोल पाए। बंदर मामा ने कहा रुको भाई मैं खोलता हूं। बंदर मामा की मदद से वो डिब्बी खोली गई और सभी केकड़ों ने अपने अपने पैर उसमें डुबोकर अच्छे से उस केमिकल को अपनी टांगों पर सब लगा लिया। सब लगाने के बाद तैयार, जहरीले केमिकल से मगरमच्छ पर हमला करने को सब तैयार, पूरी तरह से लैस। देखा मगरमच्छ बड़ी ही शान से जैसे झूमता हुआ पानी से निकला और धूप सेकने लग गया।
धूप सेक रहा था और थोड़ी देर बाद अपना मुंह उसने आधा खोला, ऐसे करके वो सेकने लगा। केकड़े बोले, भाई यही मौका है, यही सबसे अच्छा मौका है, चलो हमला। और सारे के सारे केकड़े, 400-500 केकड़े बच्चों किलबिलाते हुए मगरमच्छ की तरफ गए और मगरमच्छ के समझने से पहले ही सब उसके ऊपर चढ़कर पीठ में, पेट में, पूंछ में, सर पे सब काटने लग गए। एक तो काटा, ऊपर से उनके पैरों के पंजों में जो जहर था सब मगरमच्छ के शरीर पर लग गया और उसका जो मुंह खुला था, करीब 50-60 केकड़े तो किलबिलाते हुए उसके मुंह के अंदर ही घुस गए। वो जहरीला केमिकल काम करने लगा और दर्द और जलन से मगरमच्छ तो छटपटाने लगा। इतनी पीड़ा, वो चिल्लाने लगा, बचाओ बचाओ बचाओ। चिल्लाते चिल्लाते बेदम होकर वो गिर गया। मुंह बंद और बेदम होकर निस्तेज सा पड़ गया। सब जानवर देख रहे थे दूर से, चुपचाप देखने लगे। अपनी अपनी जगह से कोई नहीं हिला। दिन ढलने लगा, दोपहर हो गई, मगरमच्छ नहीं हिला। शाम जब होने लगी, देखा मगरमच्छ थोड़ा सा हिल रहा है। धीरे से उसने अपनी आंखें खोली और आंखें खोल जैसे ही खोली, ऐसे ऐसे देखकर इतने जानवरों को देखा और अपनी दुर्गत याद आ गई। डर के मारे वो अपनी झील जहां से आया था उस ओर चल पड़ा। उसको उस ओर चलते देखकर वो सारे जानवर खुशी से चीख उठे। उनकी चीख सुनकर मगरमच्छ और डर गया और जल्दी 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 जितनी जल्दी हो सकता है वहां से वो भागकर अपनी झील में पहुंच गया। और उसने कसम खाई, बाबा अपना घर छोड़कर अब मैं कहीं नहीं जाऊंगा, मुझे बड़ी भारी सजा मिल गई। इधर जानवर खुशी से उछलने लगे, Chhutkara मिल गया, Chhutkara मिल गया, बच गए हम सब, बच गए। और सब रिंकू केकड़े का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करने लगे। रिंकू भाई, तुम अगर अपने मौसेरे भाई के पास लेकर नहीं जाते तो आज ये Chhutkara हमें नहीं मिलता।
हाँ भाई, बहुत बहुत धन्यवाद, और जाके डॉक्टर बिट्टू को भी हम लोग धन्यवाद देंगे। तभी हमारे बंदर मामा बोले, ये तो सब ठीक है, रिंकू केकड़े को सच में बहुत बहुत धन्यवाद, और बिट्टू को भी जाकर हम लोग धन्यवाद देंगे। लेकिन एक बात किसी के समझ में आई क्या कि शिक्षा का महत्व क्या होता है? हम सब इतने जीव इसका हल नहीं सोच पा रहे थे। किसने सुझाया? शिक्षित हमारे डॉक्टर बिट्टू ने। पता है भाई, मैं भी बिट्टू के साथ उसी स्कूल में पढ़ता था जब हम छोटे थे। मुझे पढ़ाई नहीं अच्छी लगती थी, मैं छोड़ छाड़ के भाग गया। मुझे लगा जंगल में मैं आजादी से कूदूंगा, उछलूंगा, खेलूंगा, जब जो मन में आया करूंगा, ये पढ़ लिख के क्या होगा, बेकार की बातें। अब समझ में आ गया कि मैंने कितनी नादानी की थी। अगर आज मैं भी पढ़ा होता तो ये समझ मेरे दिमाग से भी आ सकती थी। भाई अब हम सब पढ़ेंगे, यहाँ पर एक स्कूल खोलेंगे और अपने बच्चों को नियमित रूप से स्कूल भेजेंगे। बंदर मामा की बात सबकी समझ में आई। सब लोग बोले, हम सब तैयार हैं। कछुआ बोला, भाई बंदर भाई ने बिल्कुल सही बात कही है, यहाँ पे स्कूल हम खोलेंगे और हमारे डॉक्टर बिट्टू इतने मददगार हैं, वो हमारी इसमें जरूर मदद करेंगे। बंदर मामा बोले, और कछुए भाई आप हेडमास्टर बन जाओ स्कूल के, आप सबसे बड़े हो उम्र में, आप ही हेडमास्टर बनोगे और सबका स्कूल जाना अनिवार्य है। सुबह बच्चे जाएंगे, शाम को हम सब बड़े बूढ़े जाएंगे। बिना शिक्षा जीवन व्यर्थ है। सब लोग राजी हो? हाँ, हम सब राजी हैं। स्कूल खोलने की तैयारी की जाए, क्योंकि शिक्षा से ही हम सबको इस दुष्ट मगरमच्छ से Chhutkara. बिट्टू को जब ये खबर मिली, बिट्टू बहुत खुश हुआ। स्कूल खुला और वो जंगल ही बदल गया। सुंदर जंगल अब शिक्षित जंगल हो गया। वहां के बड़े जीव शाम को पढ़ने जाते और छोटे बच्चे दिन में पढ़ने जाते। इस तरह से उन सब का जीवन और आनंद से भर गया। अच्छी लगी कहानी बच्चों? जरूर लगी होगी, मुझे तो बड़ी पसंद आई थी जब मैंने ये कहानी पढ़ी थी, और तभी मैंने सोच लिया था मेरे बच्चों को ये कहानी तो सुनानी ही पड़ेगी।
अच्छी लगी, लाइक शेयर सब्सक्राइब, सबको कहानी सुनाइए और अमू के लिए वेट करिए और खुद शिक्षा के महत्व को समझिए, शिक्षा की जरूरत को समझिए, अपने इस सुंदर जीवन को शिक्षा से भरकर और सुंदर बनाइए। मन लगाकर पढ़िए और शिक्षा पाकर बुद्धिमान बन जाइए। ओके, कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ढेर सारा प्यार अमू की तरफ से आपके लिए। नमस्ते, धन्यवाद।